से यात्रा और यह चुनो जब बेटी माबाप ही हिपाज़त करेगी बेटी को तो तुम्हारी क्या जोरत है लोग सबाब इधान सबाब बंद करिये चुनो बंद करिये इसी भी कीमत पर अब नहीं चलेगा ये और इंक्वारी सुरू करिये सुप्रिम कोट से 32,000 तन कहां क्यो सर गया और प्याज कहां है ये जलाल लोग बेटे हैं नहीं चलेगा आम जनता जो जो साधी गरीवी रेखा के नीचे जिसका साधी होगा दस केजी प्याज हम देंगे हर कीमत पर अपने यात्रा पर सरकार का पैसा खर्च कर रहे हैं आप सबसीडी क्योंने दे रहे हैं ये पुरा देश की बेटी सुरक्षा को लेके सरकों पर है और दूसरे तरफ मागाई को लेके पूरा परसान कर दिये पप्पू यादब ने निरन लिया है कि बिलो आप पवर्टी लें जो गरीबी रिखा के नीचे है तीन लाग से जिसको इंकरम अबसोर्स कम होगा उसके घर में साधी होगी हम दस किलो हर साधी के परिबार पर गरीब जो होगा 35 रुपिया में हम उसको प्यास देगी कहां कहां जाएंगे इसके बाद इसके बाद आज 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 यहां पहले कर ले फिर कल हम लोचपा अफिस करेंगे आज भारत सरकार को ये बताना चाहते हैं कि आप जो सिर्फ मंदिर पचार हजार करोर खर्द कीजिएगा अन चीजों पर आप हिंदू, मुसल्मान या ये जो कॉंग्रेस की सरकार है जहां वहां सब शिरी देर लोग हम सब जेके देर है पूरा हमारे हैं से साधी में जा रहा है प्याज उसको यहां नहीं रोग रहा है इनको मैं बताना चाहता हूँ कि आप चार हजार करोर मंदिर पे नहीं पहले महलाओं की हिफाज़त करिए और महलाओं को सस्ता मत समझे भारत में आप सब से दे दीजिए मुनाखारों पर और लोग भी कर ले जो लूटता है जो दिल्ली भागता है जो यह पानी पिलाता है वो भी कर ले आम आदमी आज रो रहा है घर में बच्चिस एक भी महलाएं आशू बहा रही है पपूया दब कर सकता है तो सब करो बर्बाद कर दिये वैसा ही बेटी महलाएं देश में सुरक्चित नहीं है रो रही है पियाज पर सबसीडी दो मुनाखारों को बेनिफिट मत पहुंचाओ यह पुंजी पत्यों को बेनिफिट पहुंचाने के लिए सबसीडी नहीं दे रही है इंक्वारी चाहता हूं सुप्रीम कोट के जास से कि प्याज मुनाखा को और सरकार दलाल जब पपूया दब 35 रुपया किलो गरीब आदमी को दे सकता है हर गरीब आदमी को जहां साधी होगी हम 10 क्यूल प्यास देंगे 35 रुपये में हर गरीब आदमी को अमीर को नहीं